Hello Friends, Welcome All of You on Quality and Facts दोस्तो आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ भारतिय पुझीवाद का धरमशाला मॉडल धरमशाला मॉडल of Indian Capitalism ये क्या है, ये थियोरी किसने दी है इसके बारे में हम डिटल में चर्चा करेंगे क्योंकि ये कोशन कई बार नेट के अंदर आ चुका है UPSC में भी ये पुझा जा चुका है और State Public Service Commission में भी ये पुझा जा चुका है और कई बार ये इंटर्व्यूज में भी पुझा गया है तो दोस्तो सबसे पहले हम मैं आपको बता दूँ ये जो थियोरी है, ये जो कॉंसेpt है, ये जो आईडिया है ये राज कृष्ण ने दिया है राज कृष्ण एक इंडियन इकॉनमिस्ट, एक इंडियन फिलोसोफर है तो धरम शाला मॉडल से आप क्या समझते हैं बेसिकली अगर मैं आपको बात करूँ धरमशाला और पूँजी वाद को अलग-अलग करके अगर आप इसको समझोगे तो आपको जल्दी यह समझ में आ जाएगा तो सबसे पहले धरमशाला को समझते हैं धरमशाला का मतलब क्या होता है जैसे बोलते न लोग यह मेरा घर है कोई धरमशाला नहीं कि यहाँ पे आ जाते हो और हमेशे हैं यहाँ पे पढ़े रहते हो ठीक है? तो राज कρίशन का मतलब धरंशाला से वही धरंशाला है जिसको रहन बसेरा कहा जाता है जहाँ पे लोग कुछ टाइम के लिए अपना चले जाते हैं टाइम बिताने के लिए धरमशाला के अंदर ठीक है और पूझी वाद से तो आप समझते हैं कि पूझी वाद का क्या मतलब है जहां पर प्रोडक्शन की जाती है जहां पर कैपिटल बनाई जाती है वो है कैपिटलिजम तो यह बात है 1950 से 1980 की 1950 से लेके 1980 की यह बात है जौाहर पुझी वाद का लैनिवादी उपागम भी बोल सकते हैं ठीक है अब दो चीजे आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी पहला है पुझी वाद का लैनिवादी उपागम क्या है ठीक है इसको आप बोल सकते हैं ठीक है अब दो चीजे आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी पहल सकते हैं Leninist policy of growth Leninist policy of growth में क्या है जैसे Lenin बोलते थे जितने भी बड़े-बड़े उद्योग होंगे बड़े-बड़े bank होंगे उनका क्या है राष्ट्री करण हमने कर देना है उनका क्या है राष्ट्री करण किया जाएगा और वो सारे के सारे जितने भी बड़े उद्योग है bank है वो government के control में रहेंगे government controlled हो रहेंगे उसमें कोई भी घाटा होता है कोई भी profit होता है तो government का होगा आप लोग आईए बाहर से आप invest कीजी अपना पैसा लेकिन वो मालिक कोन रहेगा मालिक उसकी government रहेगी तो यह है पहली चीज दूसरी चीज जोहला नहरू ने क्या अपनाई उन्होंने सोशलिस्टिक पैटर्न ओप सोसाइटी अपनाई अब सोशलिस्टिक पैटर्न ओप सोसाइटी से क्या मतलब है यानि सोसाइटी का समाजवादी समाजवादी ढाचे में क्या होता है? समाजवादी ढाचा एक economic base पर समाजवाद चलता है हाला कि साम्यवाद जो communism चाइना में है साम्यवाद एक political agenda है और socialism एक economic agenda है तो इन्होंने क्या क्या? इन्होंने socialistic pattern of society को अपनाया Socialistic Pattern of Society में क्या होता है कि भई ये पूरा देश जो है ये समाज का है ये क्या है राज्ये कंट्रोल होगा इसके उपर सभी लोगों का Equal हिसा होगा समाजवाद में यह होता है कि सब का Equal हिसा है तो उन्होंने Socialistic Pattern of Society अपनाया और License राज के नाम से आप जानते होंगे इसको इसमें हुआ क्या मेनली इसको क्यूं वोला धर्मशाला कैपिटल अब देखो पूरा का पूरा देश क्या बन गया पूरा का पूरा देश जितने भी उसमें उद्योग थे वो चलेगे गौर्मेंट के control में यानि व्यक्ति का कोई personal business नहीं होगा जैसे धर्मशाला आपकी personal नहीं होती आप कुछ time के लिए वहाँ पे जाते हैं अपना time बिताते हैं वैसे ही economy जो थी economy के अंदर जो बड़े-बड़े institution है बड़ी जो economy है वो government के अंडर है as a धर्मशाला की तरह की आप आईए और वहाँ पे काम केजिए अगर आपकी production अच्छी होती है तो आप यहाँ पे रहिए otherwise आप यहाँ से चले जाएए ठीक है तो यह दो चीज़े आपको यहाँ पे आद रखनी थी पहली उन्होंने leninist policy of growth अपनाई और दूसरी उन्होंने socialistic pattern of society अपनाई उसके कारण हुआ क्या सारे के सारे जो उद्योग थे वो government के control में आ गए और जितने भी business man थे उनका कोई personal अपना business नहीं था वो धर्मशाला की तरह यूज कर रहे थे business को अपने profit के लिए ठीक है जिसे धर्मशाला में जाते है अपना profit हुआ जितना भी profit है कमाओ दूसरी चीज़ इसमें important थी अगर कोई घाटा होता है किसी business को अगर कोई घाटा होता है तो उसकी भरपाई business man नहीं करेगा क्योंकि उसका personal तो वो है न व्यक्तिव का तो उसमें कोई responsibility नहीं होती है वैसे ही सरकार ने क्या किया जो भी बड़े बड़े business डूबते चले गए उसकी पूरी जिम्मेवारी government ने उठा ली क्योंकि धर्मशाला तो government के अंडर थी license राज था उस टाइम ठीक है उसकी बज़े से ही राज कृष्ण ने इसको क्या दिया धर्मशाला मोडल पूंजीवाद का धर्मशाला मोडल का नाम दिया क्योंकि आप देखोगे 1950 से लेके 1980 तक उन्होंने जो study की है उसमें उन्होंने पाया कि इंडिया की जो growth rate थी GDP की जो growth rate थी वो 3% से उपर नहीं गई और उसका यही कारण था कि लोगों धर्मशाला की तरह use किया economy को और इसी को इन्होंने यह जो 3% growth rate रही थी इसी को उन्होंने हिंदू growth rate कहा है तो हिंदू growth rate भी आपसे पूछा जा सकता है तो यह था छोटा सा concept लेकिन यह किसी को कहीं मिल नहीं रहा था कोई समझ नहीं पा रहे थे कि धर्मशाला मोडल क्या है इसलिए आपके सामने लाया हूँ अगर आपको अच्छा लगे तो इसको share करें और प्लीज एक लाइक जरूर करें thank you thanks for watching